So hey friends, welcome to lastmomenttuitions। मेरा नाम सुमित सिंह राजपुरोहित है और आज के वीडियो का टॉपिक है CDAC। तो अगर आप समझो अभी इंजीनियरिंग करंटली कर रहे हो और आपको पता है कि यार मेरे कॉलेज में उतनी प्लेसमेंट अच्छी है नहीं, या फिर आप रिसेंटली पास आउट हुए लेकिन आपका प्लेसमेंट हुआ नहीं है, तो आज मैं जो कोर्स के बारे में बताने वाला हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है किनके लिए, जो करंटली इंजीनियरिंग कर रहे हैं उनके लिए भी, और जो करंटली अभी इंजीनियरिंग रिसेंटली पास आउट हुए लेकिन उनका प्लेसमेंट नहीं हुआ उनके लिए भी। तो ठीक है, तो आज के वीडियो में मैं आपको CDAC के बारे में बताने वाला हूँ। CDAC एग्जैक्टली क्या है, किन बंदों को CDAC में जाना चाहिए, उसके लिए eligibility criteria क्या है, कौन जा सकता है, एंट्रेंस एग्जाम होती है वो कौन सी होती है, उसकी पैटर्न कौन सी है, average salary package क्या है, टॉप सैलरी पैकेज क्या है, टॉप इंस्टीट्यूट कौन सा है, और CDAC के अंदर भी टॉप कोर्स कौन से है, उस कोर्सेज की प्राइस क्या है, सब कुछ आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक बने रहिए। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको CDAC एक लाइन में बता देता हूँ क्या है, उसके बाद मैं बताऊंगा आपको क्यों जाना चाहिए CDAC में और किनको जाना चाहिए CDAC में, और उसके बाद अपन CDAC को डिटेल में समझेंगे। तो एक लाइन में अगर मैं आपको सिंपल सा बताऊँ ना CDAC kya hai भाई, CDAC सिंपल सा एक इंस्टीट्यूट है जो आपको क्या कराता है, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कराता है, मतलब छः से आठ महीने को आपको तगड़ी टेक्निकल तैयारी कराता है। वो कराने के बाद इस इंस्टीट्यूट के अंदर बहुत सारी तगड़ी प्लेसमेंट आती है। तो आप सोच रहे हो क्या अभी क्लियर है, तो ये CDAC आपको एक लाइन में पता चल गया। अब मैं बताता हूँ किनको CDAC में जाना चाहिए, CDAC में किनको जाना चाहिए। समझो आप नॉर्मल अभी इंजीनियरिंग कॉलेज में अपनी इंजीनियरिंग कॉलेज की प्लेसमेंट की रेशियो क्या होती है, तीस से चालीस परसेंट प्लेस होते हैं, बाकी साठ परसेंट नहीं प्लेस हो रहे, ये चीज़ है। या फिर आप रिसेंटली पास आउट हुए और आपको प्लेसमेंट नहीं हुई है, क्लियर है। तो अब इसके जब ये सिचुएशन होती है तो दो रास्ते बनते हैं। सबसे पहला रास्ता होता है कि हाँ भाई अभी मैं गेट की एग्जाम की तैयारी करूंगा, उसके बाद दो साल की अच्छा रैंक लाऊंगा, अच्छा टॉप इंस्टीट्यूट में जाऊंगा, दो साल एमटेक करने के बाद मेरे को अच्छी प्लेसमेंट मिलेगी। ये लंबा रास्ता नहीं होगा तीन साल का। और दूसरी एक तैयारी है कि यार मेरे दोस्त लोग भी कोई कोर्स कर रहे हैं, वो कोर्स मैं भी कर लेता हूँ और शायद मेरे को प्लेसमेंट लगे, ये थोड़ा अनश्योर हो गया। तो इन दोनों के बीच का एक रास्ता होता है जिसको कहते हैं CDAC। तो उसी के बारे में आज मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले what is CDAC। तो CDAC का फुल फॉर्म होता है centre for development of advance computing. Centre for development of advance computing, ठीक है, फुल फॉर्म तो ठीक है, लेकिन आगे क्या है क्या ये चीज, ये बताता हूँ। CDAC एक इंस्टीट्यूट है भाई जो आपको पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करवाता है, जो छह से आठ महीने का होता है, क्लियर है। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कराता है। ये ज्यादा करके मेन फोकस किस पे करता है, दो स्ट्रीम पे करता है, कॉम्स आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स। लेकिन यहाँ पे ये मिथ मत रखो कि अरे ये तो सिर्फ कॉम्स आईटी के और इलेक्ट्रॉनिक्स के बंदों के लिए, ये नहीं, मैकेनिकल, सिविल, इंस्ट्रूमेंटेशन, प्रोडक्शन, जो भी आप इंजीनियरिंग से हो, हर बंदा इसके लिए अप्लाई कर सकता है, ये कोर्स कर सकता है। तो एलिजिबिलिटी अच्छे से सुन लेना, अगर आप एलिजिबल हो तो आप चीज़ अच्छे से कर सकते हो, लेकिन ये सिर्फ कॉम्स आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स के बंदों के लिए नहीं है, सबके लिए है, ठीक है। तो स्ट्रीम, लेकिन ये मेन फोकस करता है कॉम्स आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स पे, क्यों? क्योंकि उसकी डिमांड ज़्यादा है अभी करंटली। इतना क्लियर हो गया। अब आ जाता है कि यार कोर्स की खासियत क्या है।
तो एक कोर्स कोर्स की ना दो सबसे बड़ी खासियत है जिसको मैं यूएसपी कहूँगा। सबसे पहला इसका ड्यूरेशन। क्या यार मेरे को यार लंबी चीज़ें नहीं करनी, छः आठ महीने में कोई चीज़ हो तो बताओ भाई। तो वो ही है, ये सिक्स मंथ का कोर्स होता है, साल में दो सेक्शन होते हैं इसके, एक होता है फेब से जुलाई का और दूसरा होता है अगस्त से जनवरी का। तो साल में दो बार ये लोग कोर्स करवाते हैं, एक होता है फेब से जुलाई, इसमें कर लो या फिर अगस्त से जनवरी में कर लो। दूसरी चीज़ इसकी प्लेसमेंट, आप समझ रहे हो क्या? तो प्लेसमेंट फॉर एग्जाम्पल एक नॉर्मल कॉलेज की प्लेसमेंट कितनी होती है, थर्टी से फोर्टी परसेंट की चांसेस होते हैं कि हाँ भाई सौ में से तीस से चालीस लोग प्लेसमेंट हुए। यहाँ पे अगर आप CDAC के अच्छे इंस्टीट्यूट में लग गए तो एटी से नाइन्टी परसेंट लोगों की प्लेसमेंट हो जाती है। मतलब रेगिस्तान में पानी नहीं ढूंढना है भाई, ऐसी जगह आपको जा रहना है जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ हो। तो 80 से 90 परसेंट मतलब सौ में से 80 से 90 परसेंट लोगों की प्लेसमेंट हो रही है, तो क्या ही बुरा है यार, थोड़ी मेहनत करोगे तो आप आराम से इस 80 टू 90 परसेंट में आ सकते हो ना। क्लियर है? तो ये समझ गया। और 400 से ज़्यादा कंपनी आ जाती है। तो ये दोनों इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि छः महीने का पीरियड होता है, छः महीने में आपका हो जाता है, लंबा ज़्यादा जाना नहीं है, और छः महीने में भी तगड़ी तैयारी करवाते हैं भाई ये लोग। ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है सिक्स मंथ में हमारा प्लेसमेंट अच्छा है इसलिए आ जाओ, नहीं, प्रिपरेशन बहुत तगड़ा करवाते हैं और प्लेसमेंट भी बहुत अच्छी है। आगे मैं बताऊंगा इसकी एवरेज सैलरी भी और मतलब टॉप सैलरी भी जो कुछ दस लाख तक भी जाती है, आप समझ रहे हो। तो आगे देखते हैं, अब आ जाते हैं पहले उसकी eligibility criteria पे कि कौन एलिजिबल है भाई। तो ये मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, अच्छे से सुनना। कोई भी इंजीनियरिंग पास आउट बंदा एलिजिबल है, समझ रहे हो क्या? मैकेनिकल हो गया, सिविल हो गया, इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया, कोई भी अगर आपने इंजीनियरिंग की है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। सिर्फ कॉम्स, आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं है, सब एलिजिबल है जो इंजीनियर है। और उसके इक्विवेलेंट, उसके इक्विवेलेंट मतलब क्या सुमे, सपोज आप, ये देखो दो टाइप के इंजीनियरिंग से आप, दो तरह टाइप से आप इंजीनियरिंग करते हो, एक बारहवीं के बाद चार साल की इंजीनियरिंग या फिर दसवीं के बाद तीन साल का डिप्लोमा, उसके बाद तीन साल की इंजीनियरिंग, वो भी बंदे एलिजिबल है। उसके इक्विवेलेंट मतलब आपने दसवीं की, बारहवीं की, उसके बाद बीएससी की और एमएससी की तो आप एलिजिबल हो, बीसीए किया, एमसीए किया तो आप एलिजिबल हो। तो आपने नाना करके सोलह साल की पढ़ाई की है ना, सोलह साल की, ड्रॉप को इंक्लूड नहीं कर रहा हूं मैं, पर सोलह साल की आपने पढ़ाई की है तो आप ऑलमोस्ट एलिजिबल हो इस चीज़ के लिए। इतना क्लियर हो गया? तो इंजीनियर और इंजीनियर का इक्विवेलेंट इसमें एलिजिबल है। अब आ जाते हैं इसकी, अरे हाँ मेरे को तो लेना है एडमिशन, ठीक है फटाफट फॉर्म भर देता हूँ और डायरेक्ट मेरा एडमिशन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। इसके लिए आपको एक एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आपको CDAC में, centre for development of advance computing में इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना है तो आपको एक एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा जिसका नाम होता है सीकैट, समझ रहे हो, जिसका नाम होता है सीकैट। इस एग्जाम्स में जैसे आपके रैंक आएंगे उसके बेसिस पे, इसके बहुत सारे इंडिया में इंस्टीट्यूट्स हैं, तो उसके बेसिस पे आप टॉप इंस्टीट्यूट में जा सकते हो। जिस तरह से आप CDAC, सीकैट के एग्जाम्स में परफॉर्म करते हो उसके बेसिस पे आपकी रैंक आती है और उसके बेसिस पे आप अलग-अलग कॉलेजेस की, बहुत सारी कॉलेजेस, बहुत सारे इंस्टीट्यूट है इंडिया में, तो आप टॉप में जाओगे तो उतनी ज़्यादा अपनी प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेगी। तो ये एग्ज़ाम बहुत मायने करता है। तो अब ये एग्ज़ाम्स की पैटर्न्स क्या है, इसके अंदर कौन से कौन से सेक्शंस होते हैं, वो सारी चीज़ें चलो देखते हैं।
तो चलो अब देखते हैं इसके एंट्रेंस एग्जाम्स का क्या सीन है भाई, इसकी पैटर्न्स क्या है और कौन से कौन से कोर्सेज इसके अंदर इंक्लूडेड है। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, इसका पहला जो सेक्शन होता है, इसके अंदर तीन सेक्शंस होते हैं इसके एंट्रेंस एग्जाम्स में। पहला सेक्शन होता है अपना एप्टीट्यूड, जिसमें आप वर्बल आ जाता है और मैथमेटिकल रीजनिंग आ जाती है, जो कंपलसरी है। लेकिन अगर आप चाहो कि यार मेरे को सिर्फ सेक्शन वन देना है तो आप दे सकते हो, पर उसमें आपको ये टोटल थर्टीन कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। अगर आप सिर्फ सेक्शन वन दे रहे हो और उसमें अच्छे मार्क्स आ रहे हैं अपने, तो आप जियो इन्फॉर्मेटिक के लिए एलिजिबल हो जाते हो, समझ रहे हो। दूसरा, अगर आपको कंप्यूटर्स के कोर्सेज चाहिए तो आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी भी देना पड़ेगा। तो सेक्शन ए और साथ में आपको एप्टीट्यूड देना पड़ेगा, लेकिन साथ में सेक्शन बी भी देना पड़ेगा, जिसके लिए किस टाइप के क्वेश्चंस होंगे सेक्शन बी में। सेक्शन बी में होंगे अपने कंप्यूटर के फंडामेंटल, जिसके अंदर आ जाते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, डीबीएमएस हो गया, जावा के ऊप्स के कॉन्सेप्ट हो गए, सी के कॉन्सेप्ट्स हो गए। तो जो भी कंप्यूटर्स के फंडामेंटल है वो इस सेक्शन बी में आएंगे, उस उस बेसिस पे उसके क्वेश्चंस होंगे। लेकिन जब आप सेक्शन ए और सेक्शन बी देते हो तो आप नाइन कोर्सेज के लिए एलिजिबल हो जाते हो, जो अपना सबसे फेमस कोर्स है डैक करके, डिप्लोमा इन एडवांस कंप्यूटिंग, उसके लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। साथ में बिग डेटा ये लोग प्रोवाइड करते हैं अलग से, अगर आप वो करना चाहते हो, एडवांस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोवाइड करते हैं। ऐसे और नाइन कोर्सेज है जिसकी अगर मैं एक सेकंड आप होल्ड करो, आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, ये नाइन कोर्सेज है। आ, दो मिनट पॉज करके देख लो और उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देख लिया, चलो आगे बढ़ते हैं। अगर आपको समझो कंप्यूटर्स में नहीं जाना है, आपको तो इलेक्ट्रॉनिक्स में जाना है, तो आपको तीन सेक्शंस के साथ में एग्जाम्स देने पड़ेंगे। सेक्शन ए भी देना पड़ेगा, सेक्शन बी भी देना पड़ेगा, सेक्शन सी भी देना पड़ेगा। सेक्शन सी उसमें आते हैं, सेक्शन सी में कौन से क्वेश्चंस होंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स के फंडामेंटल, माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो कंट्रोलर, उसके कुछ क्वेश्चंस होंगे। क्लियर है? अगर आप तीनों देते हो तो आप किसके लिए एलिजिबल हो जाते हो, एम्बेडेड सिस्टम का जो कोर्स है, वीएलएसआई के कोर्स है, वीएलएसआई डिजाइन के कोर्सेज, उन कोर्सेज के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। तो सिर्फ आपको अगर जियो इन्फॉर्मेटिक देना है तो सेक्शन ए ही दे दो भाई, सिर्फ एप्टीट्यूड। अगर आपको कंप्यूटर्स के कोर्सेज में जाना है तो सेक्शन ए प्लस बी देना पड़ेगा, जिसमें आप डैक के लिए, बिग डेटा के लिए, एआई के लिए एलिजिबल हो जाते हो। ए बी सी तीनों साथ में दोगे तो एम्बेडेड सिस्टम, वीएलएसआई डिजाइन और इन कोर्सेज के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। क्लियर है? इतना समझ गया कि किन के लिए क्या है। अब मैं आ जाता हूं कि हर सेक्शन कितने क्वेश्चन आते हैं। तो हर सेक्शन में 50 क्वेश्चन आएंगे, एमसीक्यूज फॉर्मेट में होंगे। पूरे 50 क्वेश्चंस की जो वेटेज होगा वो होगा 150 मार्क्स, मतलब हर क्वेश्चन 3 मार्क्स का होगा। एक घंटे का अपना पेपर होता है हर सेक्शन। अगर राइट मार्क्स आया, राइट क्वेश्चन का आंसर आया तो 3 मार्क्स मिलेंगे, रॉन्ग आया तो 1 माइनस मार्क्स होगा, मतलब नेगेटिव मार्किंग है।
इतना क्लियर है? तो इसी तरह से एक घंटे का पेपर ये होगा, एक घंटे का ये होगा, एक घंटे का ये होगा, डेढ़ सौ मार्क्स के तीनों होंगे, पचास पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन तीनों में आएंगे। आप जिस हिसाब से सिर्फ ए दे रहे हो तो आपको एक घंटे में पेपर देना है, अगर आप बी दे, ए और बी दे रहे हो तो आपको दो दो अलग पेपर साथ में प्रिपेयर करने पड़ेंगे, और ए बी सी तीनों एक एक घंटे के अलग से पेपर होंगे और जो तीन घंटे के होंगे। इतना क्लियर हुआ? सही आया तो तीन मार्क्स, गलत आया तो माइनस वन मार्क्स, और टोटल डेढ़ सौ मार्क्स का पेपर होगा। तो यहाँ पे अपनी exam pattern भी क्लियर हो गई और साथ में कौन से सेक्शन आप साथ में दोगे तो कौन से कोर्सेज के लिए आप एलिजिबल हो वो भी क्लियर हो गया। अब आगे देखते हैं कि इन कोर्सेज की फीस कितनी है और अपना सैलरी पैकेजेस कितने होंगे। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। चलो तो अब देखते हैं कि इसको एग्जाम जो एंट्रेंस एग्जाम होती है उसको देने की फीस कितनी है, इसके कोर्सेज की फीस कितनी है, और साथ में इस कंपनी में मतलब इधर जो प्लेसमेंट आती है उधर की average salary package कितनी है और टॉप सैलरी पैकेज कितनी है। शुरू करें। तो सबसे पहले अगर आप इसका एग्जाम दे रहे हो और खुद का लैपटॉप लेके जा रहे हो तो ग्यारह सौ से बारह सौ के अंदर इसकी एग्जाम की फीस होती है। पर अगर आपको इंस्टीट्यूट इसका लैपटॉप या चीज़ें प्रोवाइड करवा रहा है तो पंद्रह सौ तक इसके एग्जाम की फीस होती है, लेकिन पंद्रह सौ के अंदर ही होती है। अब इसमें जो कोर्सेज है उसकी प्राइस कितनी है, तो इसके कोर्सेज की प्राइस होती है नॉर्मल, मतलब जो थर्टीन ये लोग कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं उसमें से सात से आठ जो कोर्स है उसकी प्राइस एटी थाउजेंड रुपीज़ तक जाती है, लेकिन इनके कुछ कोर्सेज एक लाख पैंतीस हज़ार तक भी जाते हैं। तो थोड़ा सा महंगा है, लेकिन अपन ने इंजीनियरिंग में हर साल भाई अस्सी हज़ार रुपये डाले और ये लोग तो तगड़ी तैयारी भी करवा रहे हैं और प्लेसमेंट भी दे रहे हैं, तो जाने मतलब लायक तो यार जाना तो चाहिए, समझ लो अगर अफोर्ड कर पा रहे हो तो जा सकते हो। अब आ जाते हैं इसके सैलरी पैकेजेस पे। तो average salary packages इनके जाते हैं फॉर 4.5 लाख टू 8 लाख रुपीस तक। Average salary package कितना है? 4.5 लाख रुपीस से 8 लाख रुपीस तक। यार अपन तो उतने तोड़ बंदे नहीं है, समझ रहे हो क्या? एवरेज में आते हैं तो भी आप इतना पैकेज उठा सकते हो, लेकिन अगर समझो आप तोड़ बंदे और ज़िंदगी में बहुत मेहनत कर ली अपन ने CDAC में ही, तो टेन परसेंट जो कंपनी इधर आती है वो आठ से दस लाख का पैकेज देती है, पैकेज या पैकेज। उसी के साथ साथ और दस कंपनी जो है, दस परसेंट की कंपनी है, दस परसेंट जो कंपनी है वो टेन से थर्टीन लाख रुपीस तक का भी पैकेज देती है। तो अगर आप तोड़ हो, तगड़े बंदे हो, लेकिन आपकी कंपनी में आपको प्लेस, अपने कॉलेज में आपको प्लेसमेंट नहीं मिला था, तो आप यहाँ पे आके दस से तेरह लाख का भी पैकेज उठा सकते हो, लेकिन मेहनत बहुत करनी पड़ेगी भाई, समझ रहे क्या? मेहनत करोगे तो ये भी पॉसिबल है। तो अब मैं बताता हूँ कि कौन सा टॉप कोर्स है जो सबसे ज़्यादा उसकी प्लेसमेंट होती है और कौन से टॉप इंस्टीट्यूट है, वो अपन आगे देखते हैं। चलो तो अब देखते हैं कि कौन सा टॉप कोर्स है CDAC के अंदर, जो थर्टीन कोर्सेज है उसमें से सबसे ज़्यादा मोस्ट डिमांडिंग कौन सा कोर्स है जिसके लिए सबसे ज़्यादा प्लेसमेंट होती है, ठीक है। और इसके साथ साथ कौन सी टॉप टेन इंस्टीट्यूट है, क्योंकि CDAC के बहुत सारे इंस्टीट्यूट है, तो उसमें से टॉप टेन कौन से जिसमें सबसे ज़्यादा प्लेसमेंट आती है, क्लियर है। तो सबसे जो टॉप डिमांडिंग कोर्स है वो है CDAC, जिसका फुल फॉर्म होता है डिप्लोमा इन एडवांस कंप्यूटिंग। इसको करने के लिए आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों पर देना पड़ेगा क्योंकि ये कंप्यूटर्स के अंदर आता है, क्लियर है। तो सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों के तैयारी अच्छे से करोगे और ये वाला कोर्स करोगे तो चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं आपके प्लेसमेंट होने के, क्योंकि इसी से सबसे ज़्यादा प्लेसमेंट होती है। क्लियर है? अब आ जाते हैं इसके टॉप टेन इंस्टीट्यूट्स पे। तो टॉप टेन इंस्टीट्यूट्स में आता है अपना CDAC हेडक्वार्टर पुणे में, क्योंकि इसका मेन हेडक्वार्टर पुणे में है, तो वो सबसे पहला है। उसके बाद सनबीम पुणे, CDAC बैंगलोर है, CDAC नॉलेज पार्क है, आई ए सी एस डी है, CDAC हैदराबाद है, बीटा है, सनबीम कराद है, CDAC खारघर है और CDAC जुहू मुंबई में। तो क्या मतलब टॉप टेन इंस्टीट्यूट बताने का मतलब क्या है? मतलब यही है कि यार अगर आप अपना अस्सी हज़ार तक पैसे भरोगे और इतनी मेहनत करोगे तो कोशिश करो कि आप टॉप टेन इंस्टीट्यूट में जाओ, क्योंकि यहाँ पे प्लेसमेंट के चांसेस बहुत सारे हैं। और मेरा ये वीडियो का मकसद यही है कि मैं आपको ऐसी जगह भेजूँ जहाँ पे यार अपनी तैयारी अच्छे से भी हो जाए और प्लेसमेंट भी हो जाए। तो अगर आप सी कैट में बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हो और टॉप टेन में आ रहे हो तो आपको ये ऑप्शन लेना चाहिए कि हाँ यार, समझ रहे हो क्या, क्योंकि तगड़ी तैयारी के साथ अपने को तगड़ी प्लेसमेंट भी करनी है ना। इसीलिए सी कैट में बहुत अच्छी मेहनत करो जिसका एंट्रेंस एग्जाम होता है, और ये टॉप टेन इंस्टीट्यूट में आने की कोशिश करो। इसमें आ गए तो फिर आपको इसके लिए आगे प्रोसीड करना चाहिए। तो ये था आज का वीडियो। आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। इसके अलावा फिर भी आपके कुछ डाउट्स है तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में कर सकते हो। साथ ही साथ आप नेक्स्ट वीडियो कौन सा चाहते हो, आप कौन सा एग्जाम्स के बारे में इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो हमें बताओ, हम उस इन्फॉर्म एग्जाम्स की सारी इन्फॉर्मेशन, सारी डिटेल पे पूरा रिसर्च करके एक वीडियो बनाएंगे जैसे हमने CDAC का बनाया। उसी के साथ साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, दोस्तों को, सारे दोस्तों को ये वीडियो शेयर कर लो कि यार क्या पता किसी की प्लेसमेंट हो जाए, कोई अच्छी तैयारी कर ले इससे। क्लियर है? और lastmomenttuition dot com channel अपना वेबसाइट है जहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर, अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मिल जाते हैं, Notes मिल जाते हैं, Study Materials मिल जाता है, video lectures मिल जाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उसकी लिंक मैंने नीचे दी गई है, भाई की वेबसाइट है, दोस्त से अच्छा कोई टीचर नहीं, लास्ट मोमेंट ट्यूशन एकदम दोस्त की तरह पढ़ाते हैं, तो वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो, आपको आपके काम की बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे मिलेगी। And thank you so much video देखने के लिए। Have a nice day and best of luck for your placements. Have a nice day.